Savitri ltd ने इशू किए पचास हजार एट परसेंट debentures जिनकी फेस वैल्यू है rupees hundred each at a certain rate of premium, यानी किस रेट ऑफ premium पे इशू किए गए हैं वो आपको पता नहीं है, वही आपको ढूंढना है। और लेकिन redeem कितने premium पे होंगे ये बता रखा है, यानी premium रिडम्पशन आपको बता रखा है ten percent. At the time of writing off loss on issue of debentures, statement of penal का यूज हुआ दो लाख रुपए का, यानी लॉस को जो राइट ऑफ किया गया उसमें से दो लाख रुपए स्टेटमेंट ऑफ पीनल से लिए गए। आपसे कहा गया है कि बताइए किस रेट पे ये debentures इशू हुए होंगे। देखिए बच्चों, आपको Securities Premium रिजर्व नहीं पता, लेकिन इतना पता है कि loss on issue of debenture कितना हुआ होगा। ठीक है बच्चों, वो कैसे निकालते हैं? Loss on issue of debenture निकालेंगे आप, डिबेंचर की टोटल फेस वैल्यू जो कि पचास लाख आ जाएगी, पचास हजार इंटू सौ करेंगे तो इस पचास लाख का टेन परसेंट निकाल लीजिए, उतना आपको, अ, premium रिडम्पशन देना है, उतना ही फर्म को लॉस भी होगा, जो कि आया पांच लाख रुपए का। अब इस लॉस को जो है कुछ Securities Premium रिजर्व से वो करा जाता है राइट ऑफ, अगर वो अवेलेबल है तो, और वो होगा बिल्कुल क्योंकि जो डिबेंचर है वो premium पे इशू हुए हैं, और बाकी जो है वो statement of profit and loss से राइट ऑफ किया जाता है। तो statement of profit and loss से राइट ऑफ इसलिए करना पड़ा क्योंकि इसका मतलब ये कंफर्म है कि Securities Premium रिजर्व पांच लाख से कम ही होगा, तभी इसकी जरूरत पड़ी है। और कितनी जरूरत पड़ी है इसकी? दो लाख। इसका मतलब Securities Premium रिजर्व जो आपका आया होगा या Securities Premium जो आपका आया होगा वो तीन लाख रुपए आया होगा। पहले से तो सब उस, आ, उसका कोई पैसा था नहीं, तो Securities Premium आपका आया है तीन लाख। ठीक है, कैसे पता चला? क्योंकि लॉस हुआ था पांच लाख, दो लाख राइट ऑफ किया स्टेटमेंट ऑफ पीएल से, तो बाकी तीन लाख किससे राइट ऑफ किया होगा? Securities Premium से। यानी Securities Premium का अमाउंट तो तीन लाख है। अब रही बात इसकी परसेंटेज निकालने की, तो परसेंटेज कैसे निकालते हैं वो भी समझ लीजिए बच्चों, बहुत आसान सा लॉजिक है। Securities Premium के अमाउंट को ऊपर रखिए, debentures की टोटल फेस वैल्यू को नीचे रखिए, इंटू हंड्रेड कर दीजिए, ये आ जाएगा सिक्स परसेंट। तो इस तरह से ये ढूंढा गया कि debentures कितने premium पे इशू हुए होंगे। मैंने क्या करा बच्चों, पहले डिबेंचर की टोटल फेस वैल्यू निकाल ली, जितना premium रिडम्पशन पे करना है उतना ही फर्म को लॉस हुआ होगा, यानी कि दस परसेंट का। तो लॉस निकाल लिया, वो आया पाँच लाख। अब पाँच लाख में से दो लाख का लॉस तो राइट ऑफ किया गया है फ्रॉम स्टेटमेंट ऑफ पीनल, तो यानी बाकी Securities Premium से कितना लॉस राइट ऑफ किया गया होगा, तीन लाख। अब Securities Premium का अमाउंट पता चल गया, परसेंटेज ढूंढनी है, तो तीन लाख अपॉन पाँच लाख इंटू हंड्रेड करेंगे तो ये आ गया सिक्स परसेंट। क्लियर बच्चों, हो गया क्लियर ये? और ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है ऑफ cbse sample paper, जो कि CBSE बोर्ड के द्वारा इशू किया गया है for the for the board examination 2023। और इसमें जो ऑप्शन है वो option C is the correct option, तो इसका आंसर ऑप्शन सी है बच्चों। अब इसका एक और ऑल्टरनेटिव क्वेश्चन भी है, उसको भी डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। आइए देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या कहा गया है इसी के ऑल्टरनेटिव क्वेश्चन में कि Durga Ltd ने इशू किए हैं अस्सी हजार डिबेंचर जिनकी फेस वैल्यू सौ रुपये एक है। तो यानी कि जो टोटल फेस वैल्यू आएगी इन अस्सी हजार डिबेंचर की वो आ गई अस्सी लाख रुपए, eighty followed by five zeros. Clear बच्चों? यहां पर यह भी बताया गया है कि वो सर्टेन रेट of discount पे इशू करे गए थे, वो रेट ऑफ discount आपको पता करना है। तो discount का रेट नहीं पता, वो आपको ढूंढना है। लेकिन ये बता रखा है कि वो कितने premium पे redeem होंगे, बीस परसेंट premium पे। तो premium रिडम्पशन आपको पता है बीस परसेंट, जो कि अस्सी लाख का निकाला जाएगा, यानी कि अस्सी लाख का बीस परसेंट होता है बच्चों सोलह लाख। ठीक है बच्चों, तो अस्सी लाख का बीस परसेंट होता है सोलह लाख। क्लियर है बच्चों? एसपीआर का बैलेंस लॉस को राइट ऑफ करने से पहले था पच्चीस लाख और लॉस को राइट ऑफ करने के बाद बचा पांच लाख। एसपीआर लॉस को राइट ऑफ करने से पहले था पच्चीस लाख, लॉस को राइट ऑफ करने के बाद बचा एसपीआर पांच लाख। और ये तो कंफर्म है कि डिबेंचर जब इशू discount पे होते हैं और redeem premium पे, तो हमारा जो लॉस होता है उसके अंदर discount और premium रिडम्पशन दोनों का अमाउंट शामिल होता है। अब सोचिए जरा टोटल लॉस कितना हुआ है। अगर एसपीआर लॉस को राइट ऑफ करने से पहले पच्चीस लाख था, राइट लॉस को राइट ऑफ करने के बाद पांच लाख है, इसका मतलब सारा लॉस Securities Premium से ही राइट ऑफ किया गया होगा। तो Securities Premium से जो लॉस राइट ऑफ हुआ है वो बीस लाख है, यानी कि टोटल लॉस बीस लाख था। अब बीस लाख तो टोटल लॉस है, उसमें premium रिडम्पशन कितना है सोलह लाख, तो लॉस में बाकी पोर्शन जो रुपीज फोर लाख है वो discount का होगा। ठीक है बच्चों, अगर टोटल लॉस बीस लाख है टोटल लॉस अगर 20 लाख है जिसमें से premium रिडम्पशन 16 लाख है, 80 लाख का 20%, तो बाकी 4 लाख किसका होगा? बाकी 4 लाख होगा discount का, बाकी 4 लाख होगा discount का। अब आपको discount का एब्सोल्यूट अमाउंट तो बदल गया रुपीज में, अब इसको परसेंटेज में ढूंढना है तो discount का रेट ढूंढना है तो discount का amount upon total face value जो कि है 80 लाख इंटू 100 कर दीजिए, ये निकल कर आएगा 5%। ठीक है, इसका मतलब correct percentage of discount is 5%, जो कि आपका ऑप्शन नंबर बी है। तो इस ऑल्टरनेटिव क्वेश्चन का, जो कि क्वेश्चन नंबर 6 का ऑल्टरनेटिव क्वेश्चन है, तो राइट आंसर है, राइट ऑप्शन है वो 5% है। आप उसको टिक कर दीजिए बच्चों। क्लियर बच्चों? हो गया क्लियर अच्छी तरह से ये क्वेश्चन? उम्मीद करता हूँ हो ही गया होगा बिल्कुल, और नहीं भी हुआ होगा तो आप मुझे मैसेज करिए, मैं आपको, आ, और ढंग से समझा दूंगा। ठीक है बच्चों, और ऐसे कुछ क्वेश्चन मैं भी बना के डालूंगा जो कि आपका इस cbse sample paper से जुड़े हुए होंगे। ठीक है, ताकि आपको इस तरह के क्वेश्चन करने और अच्छी तरह से आ जाएं। Thank you बच्चों।